Hello friends, मेरा नाम रजनी है और मैं हिंदी पुत्री पार्शा लसीने सेकेंट की खना की 12th Standard की स्टुडेंट हूँ. जैसे कि हम जानते हैं, हमारा पूरा वर्ड कोरुना वाइरस से जूज रहा है. ये एक infectious disease है, जो human to human खरता है. हम आपको एक example के दूर समझाते हूँ. For example, एक A-Category का परसन है और एक B-Category का परसन है. उन दोनों में से A-Category का परसन इंफेक्टिट है. जब A-Category का परसन B-Category के कॉंटेक्ट में आएगा, तो B-Category का परसन भी इंफेक्टिट हो जाएगा. जब B-category रिखनी, family, relatives और friends के contact में आएगा तो इसके family, friends और relatives रिखने हो जाएगे जिसके थूर। करोना वाइरस की chain develop होगी है। तो इस chain को प्रेक करने के लिए हमारे WHO और other child departments के कुछ गाइडलेक्स करना हैं। वोने कुछी गाइडलेक्स को हमें फोलो करना है। वो गाइडलेक्स कुछ इस प्रकार है। फर्स्ट है हाइजिंग, हाइजिंग मतब साफ सफाई, जितनी साफ सफाई होगी हम उतना ही infection से बच सखेंगे। उसके बाद है है hand wash करना और अपने face को cover करना। अगर अपने face को cover करके रखेंगे और time to time hand wash करेंगे तो हम अपने आपको infection से बचा सकते हैं। उसके बाद lockdown का period चल रहा है। तो हमारी personal responsibility यह वन्ती है कि हम lockdown को पूरी तरह फोलो करें। और बहार तभी जाए अगर हमारा कोई ज़रूरी काप है। तो ब्लीज अपरी ही रखेंगे तो की रुखा जबूरी नवी को सुरक्षी तो कॉखा है। थैक यह।